हेलो दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे टॉप फाइव दैस्स गेमिंग लैपटॉप की जो कि आपके दोनों ही काम में आएगे यदि आप अगर एक यूटूबर हैं और आप चाहते हैं अपनी वीडियो को अच्छी तरीके से एडिट करना और लाइव स्ट्रीमिं से वीडियो के आसान से खेल सकते हैं दोस्तों यह सारे लैपटॉप जो है डेडिकेणद ट्रैफिक कार्ड के साथ में उपलद हैं दोस्तों अगर आप यूटूबर हैं और वींदयो एडिटिंग का और यह टिक्टॉकर इकार हैं आप लोग को वीडियो एडिंग करने का स होना चाहिए और इसके साथ में आपको जो ग्राफिक कार्ट की स्पीड है वो वन जो रिफ्रेश रेट है वो वन ट्वेंटी या नाइंटी हर्ट का तो होना ही चाहिए और आपकी जो लैप्टॉप की बैटरी लाइफ है वो पांस से छे घंटे की होनी चाहिए यह हमने जो की काफी बैटरीन लैप्टॉप है लूग वाइस भी और परफॉर्मेंस बारी भी जैसे कि आप सब देख सकते हैं वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है इसकी गेमिंग करफॉर्मेंस आप इसको इंजॉय कर सकते हैं दोस्तों बात करें इसके डिस्प्ले की तो इस यह एगा जो की अपड्लेडबल होगा दुस्तों इसमें जो है वो फॉर कोर्स के साथ में यह आपको प्रोसेसस देखने को मिल जाता है दोस्तों की बात करें तो टू पॉइंट वाट्स से लेके फो पॉइंट रहर्ट्स तक की क्लाउट स्पेड आपको देखने को मिल जा में दोस्तों इसमें dedicated SSD दिया होगा है जो की काफी बैतरीन प्रोड़क्ट होता है आपको पता ही के लिए हमें SSD की जरूरत होती है अगर हमारे फोन में अगर हमारे laptop में SSD नहीं है तो वो slow काम करता है इसमें SSD दिया है तो यह काफी fast काम करेगा दोस्तों इसमें memory को इसके RAM को आप अप्ग्रेट कर सकते हैं 16GB तक उन्होंने दिया है इस्टेंडर वारेंटी एप्लिकेबर है दोस्तों अगर बात कर लें प्राइस की तो प्राइस इसमें आपको दिया है 57,000 उपीस का आपको देखने को मिल जाएगा यह अब दोस्तों बात कर लेते हैं नं जाता है 144 हर्ट रिफ्रेश रेट के साथ और आल जो लैट्टॉप का वेट है 1.86 क्लोग्राम इसका वेट है दोस्तों प्रोसेसर की बात करें तो प्रोसेसर इसमें आई पाइप का 10 जनेशन देखने को मिल जाता है जिसकी क्लोक स्पीड 2.5 जिगा हर्ट से 4.5 जिगा हर् दोस्तों रैम की बात करें तो 8GB का रैम है जिसको आप अपग्रेड करके 16GB तक ले जा सकते हैं ग्राफिक कार्ड एंवेडिया का GTX 1650 है 4GB का डेडिकेट है अलगते दिया हुआ है और स्टोरेज की बात करें तो वन टीबी प्लस 256SGB देखें वन टीबी का तो इसके अंदर ग काफी बैटरी है आपके लिए है बैटरी की बात करें organize इस लैट आप्टाप में आपको दो सल की वणेटी करता तो मेरे लिए बहुत ही इसाफ्य ए याटरीन है दोटो अगर आप गैं twins करना है या दोनों के लिए ही बहुत ही ज़्यादा प्राइस की बात कर लें अगर प्राइस तो इसमें आपको फिप्टी नाइंडर नाइंटी नाइन रुपीज का आपको देखने को यह मिल जाता है अब बात कर लें नंबर त्री पे आने वाले दोनों भी बात करने डिश्पले की to 16.6 इंचिस का फॉल अजडी डिश्पले देखने को मिल जाएका दूस्तों की बात करें तो वनफाटी फॉर्टर हर्ट्स की रिफ्रेश रेट इसके साथ में आपको मिल देश्टों operating system की बात कर लें दोस्तों operating system इसमें विंड़ो 10 का है जिसके आप विंड़ो 11 में आप अप्डेट कर सकते हैं दोस्तों प्रोसेसर की बात करें तो Intel का अगर हम इसके प्रोसेसर की स्पीट की बात करें तो इसकी प्रोसेसर की स्पीट की बात करें तो यह आपको थोड़ा सा एक हजार मेंगा पड़ेगा जो हमारा प्राइज रेंज है सिश्टी थाउजन तक का तो इसकी प्राइज है वह सिश्टी थाउजन नाइटी नाइन रुबीज है अगर आप इसमें बैंक डिस्पाउंड और अधर उफर्स लगाएंगे तो हो सकता यह साठीजार से कम में फ्लिपकार्ड यह अमेजन पर देखने को मिल जाए लाम बात करें नंबर टू पर आने वाले लैप्टाफ की तो दोस्तों नंबर टू पर जिससे हमने रखा है वह है एसर का एसपायर सवन एसपायर सेवन काफी बैठरी लैप्टाफ है जैसा कि आप देख सकते हैं इसके तो बहुत ही ज्यादा लोग फैन हो जाता है इसको यूज करके काफी स्मूथ करता है इस सारे के सारे गेम को अगर आप वीडियो एडिटिंग भी करना चाहते है तो इससे काफी बैठरी वीडियो एडिटिंग की जी जा सकती है दोस्तों बात करें डिस्प्ले की तो 15.6 इ देखने को मिल जाता है ऑप णिंग इसमें आप को विंडू 10 की देखने को मिल जाती है जैसे आप विंडो 11 में अपड़ेट कर सकते हैं दोस्तों रैम की बात करें तो पांसो बारा जीबी की SSD आपको इसमें दिखने को बिल जाती है ग्रेफिक का इसमें 4Gb का एंवीडिय दोस्तों एट पार्थ का इन्हों ने कोड किया है तो मिझे लगता है जब इससे आप गेमिंग करेंगे तो आठ गंटे का नहीं मिलेगा आप इसका लगबार थर्टी तू फॉर्टी परसेंट कम ही मालें क्योंकि ये लोग के हिसाब से लैप्टॉप को टेस्टिंग करते हैं और द दिस्टों आप पसक्षिछ लगाएंगे तो हो सकता है ये प्चैसे ऐसे कम में ही आपको ये डेट को बिल जाहें आप बात कर लेते हैं नूंबर वन पे esaلों से नं-बर बनते जिसे खसी पडेंन गेमिंग जोंकि राईजन फाइड शागर प्रसेसर के साथ में दोस्तों तो without optical disk के ही है जहां तक जितने भी laptop मैंने दिखाएं सीरिस के अंदर वो सारे without optical disk के ही है आप इसमें दियान रखिएगा अगर उसको लगवाना है तो उसको आपको अलग से की पर्चेज करना पड़ेगा इसमें क्योंकि ग्रैफिक कार्ट के बज़े से लैप्टॉप के अंदर जगह नहीं बसती है कि वह अप्टिकल ड्राइब भी लगा सकते तो इसलिए इस सारे के सारे लैप्टॉप विदाउट ऑप्टिकल ड्राइब के बात करें ग्रैफिक कार्ट की तो एन्वीडिया का ग्रैफिक कार्ट देखने को मिल जाता है रैम की बात करें तो रैम आपको 8GB की है और प्रोसेसर इसमें AMD का राइजन 5 है सिक्स कोर के साथ में दोस्तों रोम आपको वन सकते हैं अगर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा आपको एक कमेंट हमारे लिए प्रोसान होगा कि हम ऐसी वीडियो बनाते रहें मिलते हैं अगली वीडियो में तक तक के लिए जहें चेवार